आज हम बारलेरिया लोंगी फोलिया या हाइग्रोफिल्ला औरीकुलेटा या हम कहें इसे एस्ट्राकेंथ लोंगी फोलिया इसके लंबे लीव्ज होते हैं और थौन्ज इसमें पाये जाते हैं हंदे में इसको ताल मखाना या पाल मखाना या कोकिलाक्स की नाम से भी इसको हम जानते हैं ये एक perennial प्लांट है और ये समस्थ भारत में पाया जाता है खास बात ये है कि इसका जो प्रोपेगेशन है बहुत ही साधान तरीके से सीड के माध्यम से हो जाता है वे वेजिटेटिव जो प्रोपेगेशन है ये भी इसमें सक्सेस्फुली किया जा सकता है जैसे कि आप देख रहे हैं एकन्तेसी फेमिली का है तो इसका जो पॉड होता है वो बस्ट हो जाता है और सीड का डिस्पर्सल कर देता है होल प्लांट इसका इस्तमाल करते हैं पंचांग बना लेते हैं मुख्यदा इसके लीव्स इसके जड़ और इसके बीजों का इस्तमाल किया जाता है इसके बीज में पालमेटिक एसिड, ओलिक एसिड, लिनोलिक एसिड, लिनोलानिक एसिड, स्टिगमा स्ट्रोल, आईसो फ्लेवन और विभिन परकार के गलाइकोसाइड्स वे अलकलोइड्स इसमें पाय जाते हैं वन्डरफुल एंटियोक्सिडेंट का भी ये कारे करता है, लेकिन आज हम इसके बहुत ही उपयोगी गुन का वर्णन करेंगे, जो की है पितासे की पत्थरी, पितासे की पत्थरी, गॉल बलेडर स्टॉन गॉल बलेडर स्टॉन के लिए इस होल प्लांट को जला कर इसकी राख बना लेते हैं और राख से इसकी छार बनाते हैं, और छार को एक गुराम, अगर पितासे की थैली में जो पत्थरी है, उसके कारण अगर दर्द है, तो दो-दो घंटे के अंतराल पे एक एक गुराम सीत जल के साथ, वे इसको हम सहजन के छाल के काड़े के साथ भी ले सकते हैं, अगर पितासे की पत्थरी में दर्द है, और अगर उसो हमें साइज का छोटा करना या निकालना है, और उसके बढ़ने से रोकना है, तो उसके लिए एक ग्राम दिन में तीन बार उसको हमें लेना है घी के साथ, गोगरत हो तो अच्छा रहता है एक ग्राम दिन में तीन बार गोगरत के साथ इसकी छार को लेना चाहिए इसके साथ इसके एनाबोलिक इफेक्ट भी है, एनाबोलिक का मतलब होता है body mass बढ़ाने वाला और यह होर्मोन को भी regulate करता है इसको एंडरोजेनिक भी कहा गया है male hormone और female hormone दोनों में यह बढ़ाता है और fertility को भी बढ़ाता है यह एनाबोलिक है और इसके साथ साथ यह एक diuretic भी है urinogenital disorders जो होते हैं उसको भी यह remediate करता है बहुत ही safe है इसको लेना और इसका पंचांग बना के आप रख सकते हैं इसके seed का oil आप इस्तमाल कर सकते हैं और इसका जो पूरा जो plant है इसको cultivation भी आप आसानी से कर सकते हैं ताकि अच्छी गुणवत्ता का आपको plant material मिल जाए देखिए अच्छी गुणवत्ता के लिए plant का cultivation करना बहुत जरूरी है क्योंकि soil का प्रभाव plant के metabolite के उपर आता है और plants का अगर high secondary metabolite बढ़ना चाहते हैं तो इसको cultivation करना बहुत जरूरी है इस plant को आप देखिए अच्छे से पहचानिए और इकुलेटा इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके यह purple flower है बारल इरिया और इकुलेटा भी इसको कहते हैं यह अस्थमा में स्वास संबंदित disorders में अगर हम कहें आयुरवेद की दिष्टि से तो vitiated vata and pitta disorders क्योंकि गॉल ब्रेडर स्टोन प्रोमिनेंटली जहाद देखा गया है पिता disorders के अंदर ही बनती है तो पित अगर कंट्रोल रहेगा तो गॉल प्रेडर स्टोन के बढ़ने की संभावना भी कम हो जाती है यह wonderful plant है lifestyle management थोड़ा सा करने की आवसकता पड़ती है साथियो आने वाली अगली वीडियो में आसा यह रहती है कि आप लोगों के कमेंट्स प्राप्त हों कोई suggestion हों वो आप हमें अपने दे सकते हैं सुझाओ दे सकते हैं और कोई आपकी queries हों वो भी आप पूछ सकते हैं धन्यवाद